नमस्कार दोस्तों गार्गी क्लासेश पर आपका स्वागत है डेटा आज के 28 फरवरी 2022 देख लेते हैं इंडियन एक्सप्रस की इंपॉर्टन न्यूस जो भी हम इस वीडियो में डिसकस करेंगे सबसे पहले हम बात करेंगे Explain Peace के दो आर्टिकल से दोनों को डीटेल में एक तो ये कि जर्मनी ने अभी रशिया पे कुछ सैंक्शन्स लगाये हैं कल की न्यूस थी तो उसमें जर्मनी का जो टर्न अराउंड है तैट मींज पहले स्टेंड जो था वो एक तरीके से कुछ रिल दूसरा इंटरनेशनल स्टेशन्स में भी रशिया ने अपने participation को विड्रो करने के लिए कहा और ये कहा है कि जो इंटरनेशनल स्टेशं जो आर्थ के चारों तरफ झ्गूमता रहता है। बोलो उसमें जो propulsion का जो system है जिसमें वो energy मिलती है उसको हम बंद कर देंगे तो ये space station गिर जाएगा और इसमें गिरने के chances कौन-कौन से countries में है जिसमें US बता दिया, China बता दिया, इंडिया बता दिया, European कोई country हो सकता है इस तरीके से भलो धमकी दे रहा है यहाँ पर international space station को ब पाकी news पर नजर डालेंगे, first time the German turn around इस article में बताया जा रहा है कि United States और European Union दोनों में convergence आई है कि punitive मतलब punish किया जाए रश्या को जिस तरीके से invade किया है, तो इसमें NATO के जो key members हैं उनमें किवल एक Germany ही ऐसा था जो की रुका हुआ था इतने दिन से, अब उसने भी approval दे दिया है, क्योंकि Germany जो है, वो जो Nord Stream 2, gas pipeline अना, उसको लेकर के कही ना कई concern था, क्योंकि Germany की जो energy security है, वो रश्या पे बहुत ज़्यादा dependent है, और Nord Stream 2 pipeline में जर्मनी को बहुत ज़्यादा energy supply होने वाली थी, पर इसको अभी तक hold पे रखा हुआ था, और ultimately इस Nord Stream pipeline का operation में आने से, जर अभी तक क्या था, कि USA को केवल और केवल डाउट जो था, वो जर्मनी पे ही था, कि अगर NATO countries को हम साथ में लेकर के रश्या पे कुछ सेंक्शन या कोई लगाम लगाने की कोशिश करें, तो बुलो उसमें जर्मनी ही problem create कर सकता है, अपनी energy security के concerns को लेते हुए, तो अब ऐसे में जर्मनी की जो chancellor है, ओल्फ स्कॉल्स, ठीक है, हो सकता है pronunciation जर्मन में कुछ और हो, पर हमें जो English में दिख रहा है, हम वो पढ़ रहा है, ठीक है, ओल्लेफ स्कॉल्स, तो उनका ये कहना है, कि हम सो बिलियन यॉरो की help provide करेंगे, जर्मन आम फोर्सिस को, एक तो ये है नय reform, या नया change, इसमें क्या है, कि आपको पता है, second world war के बात में सबसे ज्यादा crisis का, second world war के time पे, सबसे ज्यादा crisis जो देखने को मिला था, वो जर्मनी को देखने को मिला था, हिटलर की जो aggression थी, उसकी वज़े से, तो तब से जर्मनी ने अपने आपको, एक कहता है कि peaceful country के त को अपनी खुद की security, खुद के हाथों में लेने की जरूरत है, तो ऐसे में 100 billion euro funding allot की गई है, जर्मन armed forces को, जिसने की जर्मनी में अब वहां की GDP का 2% तक जो है, वो खर्चा किया जाएगा, armed forces को और ज्यादा strengthen करने में, ठीक है, साथ में statement ये भी कहा गया, कि हम ये जर्मनी ने ये कहा कि हमें हमारी freedom और democracy को protect करने के लिए, खुद से, खुद को defend करने की power तयार करनी होगी, इसके लिए हमें युक्रेन से एक अच्छा खासा lesson मिल रहा है, और जो युक्रेन में जो कुछ भी हो रहा है अभी, Russian aggression की वजह से, बोला हम युक्रेन के साथ में हैं, इसके transactions को conduct करने के लिए, एक ऐसा platform है, जिससे की international transaction जो भी हो रहे हैं, इनकी information को transparently, जो लेने और देने वाले के बीच में share की जा सके, एक confidential pattern हो गया, जैसे एक internet का काम होता है, ठीक है, उसी तरीके से, ठीक है, तो ऐसे में, Russia के जो central bank assets हैं, उनको seize करने की, freeze करने के orders दे दिया गय है कि international transactions अब Russian bank से नहीं कर पाएंगे, और इस चीज़ को जर्मनी ने approval अपनी तरफ से दे दिया है, इसके अलावा, जो arm supply की बात है, policy की, उसमें भी देखो, जर्मनी ने changes किये हैं, कि हम Ukraine को support देंगे, फिर चाहे वो anti-tank weapon हो, surface to air missile हो, या rocket propelled grenades हो, इन सब की supply जर्मनी देने के लिए ready है किसको Ukraine को, और ऐसे में नेटो अलाइज में अगर देखा जाए, तो ये केवल एक जर्मनी ही पीछे था अभी तक, जो कि अब आगे आ चुका है, ठीक है, और जर्मनी डिरेकली Ukraine को supply नहीं करेगा, पहले ये जो anti-tech weapon या फिर जो anti-aircraft defense system है, ये पहले जाएंगे Netherlands या फिर Estonia में और फिर वहाँ से जाएंगे Ukraine में, ठीक है, तो इस तरीके से जर्मनी ने भी अपना पूरा एक जो कहते है ना कि एक open up कर दिया है, तो economically और military दो segment का हो गया, अब तीसरा आ गया कि energy security को भी कहीं नहीं जर्मनी ने अपनी तरफ से एक बार side में कर दिया है, कि कैसे भी करके हम किसी भी country की territorial sovereignty को compromise होते हुए नहीं देख सकते, जहां पर एक country जो अपनी military power का use करके, hard power का use करके दबा रहा है दूसरे country को, ठीक है, तो ऐसे में Nord Stream 2 gas pipeline का जो project था, उसको अब implementation में लाने के लिए अब Germany एक बार फिर से hold पर ला चुका है उसको, अभी तक approval न यहां पर आप map पे देख सकते हो, यह है Russia, ठीक है, Russia के यह western Siberian region में यह दो locations important है, ठीक है, इसमें जो dotted line है, नीचे वाली यह तो देखो Nord Stream 2 है, और पहले से gas pipeline already under function है, that is Nord Stream, तो ऐसे में यहां से उस Luga, यहां से यह pipeline स्टार्ट हो रही है और ultimately Germany के, अब यहां पर देख सकते हो grips world तक आती है, ठीक है, तो ऐसे में already जो functioning जो pipeline ना, उसी की जो supply है, उसको double करने के लिए Nord Stream 2 का काम करना था, पर वोई चीज़े यह complete हो गई बनके, 11 billion dollar का यह project था, complete है, बट under operation तब आएगा जब Germany approval देगा, पर Germany ने इस वे approval देने से मना कर दिया, बेशक जो previous regime था, for example, चांसलर थी, तो उन्होंने अपनी तरफ से बहुत कोशिशे की थी कैसे भी करके Nord Stream 2 को approval मिल जाए, पर अभी change हो गए, वहाँ पर चांसलर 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 हो गए, और यह जो situation जो अभी दिखाई हो गई, जिसमें Russia ने invade कर दिया Ukraine को, इस वज़े से फिर अब वहाँ पर options अब और जादा close हो गए, ठीक है, तो यह Belarus है और यह Ukraine है, इधर से इधर से attack होई रहा है Ukraine पे, ठीक है, तो यह है मुद्दा पूरा का पूरा जिसमें हमें देखना था, बाकी यह देख सकते हो, Estonia, Latvia, Lithuania, यह है Baltic Sea, ठीक है ना, इससे connected और यह Poland हो गया, उपर Sweden, इधर Finland, आगे जलते हैं, नेक्स्ट है, स्विफ्ट है क्या, और कैसे रश्या को यह limit कर रहा है, अपनी international जो भी accessibility है उसमें, देखो US और European Union ने अपनी तरफ से पहले ही clear कर दिया, कि जो economic sanctions हैं, वो हमें लगाने हैं कैसे भी करके, कि रश्या ने जिस तरीके से invasion किय इसको एक बार दबाओ में लाने के लिए, तो स्विफ्ट में बेसिकली एक यह international payment gateway है, इसका मतलब यह हो गया, कि दो countries के बीच में internationally अगर transaction होता है, तो बैंकों के थ्रू होता है, और वो banks जो हैं, मान लो एक X bank कर जो की USA में operate करता है, एक Y bank कर जो की Russia में operate करता है, अब international transactions ह हो रहे हैं, trade होता है, तो इन दोनों के बीच में जो payment होगा, वो payment से पहले एक verification proper होना चाहिए, कि हाँ जी Y को जो आप payment कर रहे हो, वो उसी user के लिए जा रहा है ना, जिस user के पास में आपको पहुचाना है, या जिस account holder के पास में पैसा पहुचाना है, और X के पास में यह information जो है, वो avail कौन कराएगा, SWIFT, इससे क्या होता है, एक transparent manner में transactions conduct करने possible हो पाते हैं, तो अब यह SWIFT की accessibility अगर जिस तरीके से रशिया के अलग-अलग banks में बंद कर दी गई है ना, इससे क्या हो जाता है, कि वहाँ पर Russian banks अब transactions नहीं कर पाएंगे, अभी तक अगर देखें, तो इरान एक ऐसा country है, जिसको SWIFT से accessibility बंद कर रखी है, और जिसकी वज़े से जो foreign trade था इरान का, वो बहुत ज़ादा decline कर गया था, और ऐसा ही कुछ अभी, रशिया पर दबाव बनाने के लिए, यह SWIFT facility को भी बंद करने की बात की है, और इसमे approval भी मिल गया है, US और European Union की जो members हैं उनके तुआरा, तो SWIFT basically क्या है, इसकी full form होती है, Society for Worldwide Interbank Financial Telecommunication, यह एक secure platform है, जिसमें financial institutions के बीच में information को exchange करने की facility available होती है, जब कभी भी दो financial institutions जो की अलगला countries में located है, अगर वो कोई भी monetary transactions को conduct करना चाहे तो, ठीक है, तो इस तरीके से यह कोई middle man की तरह काम नही करता, इस तरीके transactions को conduct कराने के लिए कोई इस तरीके से नहीं होता है, कि हाँ जी money इसमें से move होती है, transaction होता तो दोनों बैंकों की बीच में है, पर एक होता ना confidence दिलाना, वो, तो अगर हम देखें, financial messaging service प्रोवाइड करता है, basically यह, right, 200 countries से ज़्यादा countries में operate करता है, और ल ठीक है, इसके अलावा, swift का headquarter कहां पर located है, main operation कहां से होता है, Belgium से, और इसके अलावा आप देख सकते हो, इसमें जो participation है, वो 11 industrialized countries का है, जो oversee करते हैं, that means, जो operate करते हैं इस particular platform को, जिनमें और कौन-कौन से countries हैं, यह सारे के सारे western countries हैं, यह फिर जो industrialized countries हैं, जिनमें जपान आप छोड़ दो, जो कि East Asia में है, इसके अलावा, Canada, France, Germany, Italy, Netherlands, Sweden, Switzerland, United Kingdom और Belgium खुद आ गया, बाकी US और Japan, यह दो ओर एड़ कर दो, ऐसे total 11 industrialized countries हैं, जो operate करवाते हैं, swift को, और यह located कहां पर है, swift main जो है, वो Belgium में, तो Belgium का नाम इसलिए आ रहा था, impact क्या होगा, सिदी सी बात ह international trade पे impact आएगा सिदा, तो ऐसे में, रश्या न वैसे अपनी तरफ से, internationally sanctions लगने के लिए, preparation तो कर रखी थी, कि अगर हम aggression दिखाएंगे, उक्रेन में, तो हमें internationally isolate करने की कोशिश करेंगे, तो रश्या के पास में, अगर अभी foreign exchange reserve देखेंगे, तो वो है लगबग 630 billion dollar के ल कि हमें एक बार time निकाल लेंगे, 2014 में, जब क्रीमिया को annex किया था न, उस time पर तो रश्या के पास में इतना foreign exchange reserve भी नहीं था, पर अपकी बार तो रश्या न पहले ये तैयारी कर ली, दूसरी चीज, चाइना के साथ में जो ties हैं रश्या के वो आपको पता है, बहुत ज़ करेगा, इसके आगे रश्या और चाइना के बीच में पहले से corporation देखने को मिल रहा है, जो भी trade होता उसको लेकर के, ठीक है, तो अब देखने वाली बात ही है, कि अभी जो है, वो swift में जो ban लगाया गया है, रश्या बैंक्स पे, उनमें कुछ बैंक्स पर ही focus किया गया है, अभी 100% ban नहीं लगाया गया है, रश्या के सारे बैंक्स पे, कुछ बैंक्स को ही isolate किया गया है, पर वोई चीज है, कि अगर रश्या इस तरीके से aggression दिखायेगा, तो long term में देखने वाली बात है, कि क्या swift में permanent ही एक बार रश्या को बिल्कुल बंद कर दिया जाएगा, र व्लादेमिर पुतिन पे इतना कोई असर, पिसली बार भी देखने को नहीं मिला था, अब की बार भी कुछ खास लग नहीं रहा है, पर जो देखना था हमें, वो हमने देखा, आगे चलते हैं अभी, नेक्स्ट आर्टिकल है, इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन से रिलेटेड, देखो रश्या की जो स्पेस इजिंसी है, उसके जो हैड है, चीफ, उनका नाम है दिमित्री रोगोजिन, उन्होंने अपनी तरफ से ये कहा है कि युक्रेन में जिस तरीके से रश्या ने लेंगे और उसकी वज़े से ये हो जाएगा कि जो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है, जिसका वज़न है लगबग 420 टन और जिसकी साइज है बहुत बड़े फुटबॉल ग्राउंड के बराबर, तो ऐसे में उसको जो प्रॉपल्शन सिस्टम है, प्रॉपल्शन सिस्टम तो इसको रोटेट करने के लिए कुछ एनरजी, कुछ फ्यूल की रिक्वाइर्मेंट होती है, और वो जो फ्यूल सिस्टम है, उसी को प्रॉपल्शन सिस्टम बोलते हैं, और उसी को बंद करने की बात कर रहा है, क्योंकि प्रॉपल्शन की जो जिम्मेदारी है, वो रशि पर नहीं किर सकता तो अगर इस ट्रेजेक्टरी देखें इस इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन की अर्थ के चारों तरफ रोटेट रिवाल करने के लिए तो उसमें रश्यन टेरिटरी बोला बहुत हद तक बची हुई है यह गिरेगा तो बोला हमारे उपर तो नहीं आके गिरे इस तरीके की धंकिया भी अभी रश्या की तरफ से आने शुरू हो गई है तो ऐसे में आई एस जो प्रोजेक्ट है यह बेसिकली आप देखो अर्थ के चारों तरफ रोटेट रिवाल करता है राइट चार सो किलोमेटर की हाइट पे यह ठीक है इसमें टोटल पंदरा कंट कंट्रीज हैं जिनमें यूएस रश्या कैनेडा जपैन यह तो हैं ही बाकी यूरोपियन स्पेस एजिंसी के भी कुछ मेंबर कंट्रीज है तो ऐसे में यह मल्टी नेशनल प्रोजेक्ट है फुटबॉल के ग्राउंड के बराबर यह है साइज स्पीड कितनी है इसकी यह द लेता है यह अर्थ के दूसरा यह स्टार्ट हुआ था नाइंटी नाइंटी एट में ठीक है और इसमें अभी तक देखें तो लगबग बहुत सारे एस्ट्रोनोट्स आके मतलब वहां पर जाके आ चुके हैं या फिर काम करते रहे हैं तो लगबग 19 कंट्रीज के 240 एस्ट् तो यूएस के हैं दो रश्या के हैं और एक जो है वो जर्मनी से तो ऐसे साथ जने हो गए अब देखो यहां पर यह जीरो ग्राविटी पर ऑपरेट करनी रहा है तो इसलिए इसको कुछ ना कुछ एनरजी की रिक्वार्मेंट होती है और वो एनरजी सप्लाई का काम कौन क आपको पता है रश्या का अचाहिए कोई पहला स्पेस्टेशन नहीं है इसके पहले भी रश्या ने रश्यन मिर स्पेस्टेशन लांच किया था जो कि 1980 के टाइम पर ऑपरेट करता था और अमेरिका का भी स्पेस्टेशन हुआ करता था अमेरिकन स्काइलेब फिर जो इंट को continue करेगा अब देखो इसके अलावा ये जो international space station इसके अलावा चाइना और इंडिया भी अपनी तरफ से efforts कर रहे हैं कि अपने खुद के space stations launch किये जाएं और चाइना ने तो already prototypes का जो ट्रायल है वो लिया कर भी लिया है दो बार ठीक है अब रशिया का जो थ्रेट वो मैं आप को पहले ही बता चुका हूं propulsion वाला जो system है उसको बंद करने की बात कर रहा है पर इसी टाइम पर जो spacex space agency जिससे आपको पता है astronauts को भी जाता है और बहुत सारे satellites को भी launch करते हैं Elon Musk जो है उसके head तो उनका ये कहना है कि अगर रशिया propulsion system को बंद करने की धंकी दे रहा है न त इंता मत करो मेरी company spacex है ये operation को continue करेगी तो tension लेने की जरूत है नहीं ठीक है यूक्रेन के crisis को लेकर के ये सारा हो रहा है ये हमें पता ही है सारा ठीक है इसके अलावा रशिया ने ये भी धंकी दिया है कि हम US के साथ में आप collaborate नहीं करेंगे Venus को explore करने में ठीक है वीनस के लि पर उसमें अभी ये जो यूक्रेन क्राइसिस के चलते रशिया नहीं ये बोल दिया हम US की जो partnership है उसको exclude करेंगे हमारा खुद का project launch करेंगे तो ये situation अभी चल रही है space areas में जो conflict है जो बढ़ता चला जा रहा है उसको लेकर के ठीक है आगे चलते है बाकि world page front page पे इतनी को important news थी नहीं तो हम सीधा page number 3 पे आ गया है देखो मुंबई में मुंबई से नवी मुंबई दोनों के बीच में water connectivity एंशार करने के लिए 17 फरवरी को एक water taxi service है वो launch की गई थी पर अभी तक 17 फरवरी से अभी तक 11-11 दिन हो गया ना 10 दिन में केवल 3 trips ही हो पाई है मतलब 3 बार इसका मतलब क्या हुआ कि अभी तक ये project जो था जितना सोच करके launch किया गया था कि भई मुंबई से नवी मुंबई अगर कोई जाता है ट्रेन से जाता है तो उसको कितना महेंगा पड़ता है कोई taxi ले करके जाता है तो बहुत महेंगा पड़ता है तो उसके बजाए ये water connectivity अगर देंगे तो सस्ता पड़ेगा बट सवाल ये है कि यहाँ पर outcome जो है लोग जो है वो बहुत कम interested दिखे यहाँ पर ठीक है ना तो इस चीज़ को review करने की बात की जा रही है कि महराश्ट्रा maritime board के जो CEO है अमिट सैनी उन्होंने ये कहा कि 2 March को हम review meeting करेंगे तब देखें पर अभी तक तो देखो यह इतना successful रहा नहीं है तो यह चीज़ चोटी सी न्यूस राजस्तान related न्यूस के लिए मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा इसके आगे देखें वर्ल्ड पेस के वही चीज़ फिर से आ रही है रश्या ने रश्या को swift से बैन करने वाली हमने द लो ठीक है इरान जो की रश्या का supporter country है वहाँ बर भी प्रोटेस्ट हो रहा है और चाइना में पुतिन the great का जो slogan है वो famous हो रहा है पर हाँ चाइना से भी ऐसी news निकल के आ रही है कि जिन लोगों ने पुतिन को criticize किया उन लोगों को गिरफदार किया गया है इसके अलावा ए 28 फरवरी से पहले पहले approval देना था नेपाल की parliament को बहुत ज़्यादा लंबा की चाहिए मुद्धा पर ultimately नेपाल parliament ने 500 million dollar की जो यह project थी जिसमें deal है US और नेपाल के बीच में उसको approval दे दिया गया है इसमें देखो 400 kilo volt की power substation create करनी है transmission line यह बनानी है तो ऐसे में USA का भी contribution अ अब नेपाल के infrastructure development में आ जाएगा तो ऐसे में यह हम हमारे point of view से देखे ना तो थोड़ा ठीक है क्योंकि चाइना की जो dominance थी ना उसको counter करवाने के लिए USA का अगर investment वहाँ पे जाता है तो उसमें हमें ठीक लगे हमारे लिए थोड़ी comfortable news हम इसको consider कर सकते हैं ठीक है एक तो गई इसके आगे देखें economy page पे इतनी कोई एक भी important news नहीं है जिसे हमें देखना हो ठीक है ना बस एक यह ही है कि जो यह civil score जो होता ना credit लेने से पहले देखा जाता है कि हाँ जी आपका civil score credit rating agency के द्वारा दिया जाता है कि हाँ जी आप कितना खरे उतरते हो पैसा time पे return करने में तो यह civil score का misuse किया जा रहा है कुछ hackers या कुछ कह सकता है ना कि गलत लोगों के द्वारा लोन लेने में एन बी एफसी जो non banking financial companies और वो या फिर जो फिन टेक फर्मस है जैसे धनी और यह नाम आपके पास में आते हैं कई advertisement तो इन से लोन उठाने के लिए क्या करते हैं वो कि दूसरों की ID का use करते हैं पैन नंबर चुराते हैं और फिर उस से लोन ले लेते हैं और जिसका pen है जिसके pen नंबर से लोन लिया जा रहा है ना उसको ये भी नहीं पता है कि मेरा pen card यूज किया जा रहा है अब क्या हो रहा है ये चीज़ पता कैसे पड़ी जब मान लो ये धनी का यहाँ पर example दिया हुआ है धनी से pen card यूज करके और लोन क्यों नहीं किया फिर बंदे को पता पड़ता है कि मेरे नाम से लोन भी उठ गया और खर्च भी हो गया पैसा और EMI भी आ गई तब जाकर कि ये पूरे की पूरी एक के गड़बडी समझ पकड़ाई है कि credit score का जो है miss use होना शुरू हो गया है तो इसके लिए आप देखो review क कि या जाएगा कि civil score के basis पर इकेवल लोन दिया जाना अपने आप में कितना रिस्की हो जाता है ठीक है यही था में इन तो जर्मनी जो है वो रशिया से gas supply पर dependency को reduce करना चाता है उसके लिए खुद से अपनी development activity करेगा इसके अलावा एक important news है थोड़ा जूम करके दिखाता ह हुमें वो है न्यूज ये बी बी एनल टेंडर देखो भारत broadband निगम लिमिटेड अभी आपको पता है कि पंजाहिती राज क्या जितने भी गाउं है हमारे देश में उनको connectivity देने के लिए भारत net project जो चल रहा है उसमें क्या project target पूरे हो नहीं रहे है तो ऐसे में भारत broadband न आप देखो कि 16 states में ये काम करवाना था और इसके लिए 19,000 करोड के लगबक का एक tender भी issue किया हुआ था अब इस tender के उपर जब बोलिया लग रही थी तो बोलिया लगाने के लिए parties ही available नहीं थी तो ऐसे में ये जो private sector का participation होना था ना इसमें भारत net project को complete करने में BBNL के साथ में वो अभी एक बार फिर से hold पे आ गया है क्योंकि वहाँ पर जो private sector के entities हैं वो interest ही नहीं दिखा रही है अपने को खुद को invest करवाने के लिए तो इससे समंदित जो है पुरा detail में हमें कुछ मिलेगा आने वाले टाइम पे तब देखेंगे इसके आगे अगर देखें तो sports पे इसे एक चोटी सी news यह है कि international judo federation जो है ना उसके chairman चल रहे थे अभी तक व्लादेमिर पुतिन थीक है ना अभी उनको अपनी उनकी post से हटा दिया गया है कारण वोई यूक्रेइन पे जिस तरीके सा टैक करवाया है पुतिन ने इसकी वज़े से ठीक है और ये तो बाक की continue है कि इंडिया ने लगातार 12 T20 international जीत लिये हैं ठीक है लगातार successive यह अपने आप में वर्ल्ल रिकॉर्ड अफगानिस्तान के नाम में उसकी बराबरी कर लिया है ठीक है यही थी में में चीजें जो भी news थी वह हमने देख लिया है थैंक यू वेरी मच और एक मैंने करें ठीक है वह बात में अपने बात कर लेंगे ठीक है थैंक यू वेरी मच